जिस इस्थान पर गव मता को बांधा गया हो और गाय अपने बच्छडे को बच्छिया को जन्म देती हो उस इस्थान पर उसकी मिट्टी उसकी मरदा उस जगा की रज जब मतान का मुर्ग होता है दुकान खोली जाती है दुकान बनाई जाती है दुकान में कोई अगनी का प जनम दिया हो, बच्चे को जनम दिया हो, उस इस्थान की हिट्टी, उस भूमी पर लेपन कर दी जाए, तो जिंदगी में तभी संपदा की कमी नहीं हो सकती है। और वो भी देशी गाय, देशी बच्चों को जनम दिया, अभी देशी नहीं, जर्सी नहीं, हो देशी बच्चडाओ, देशी ही गाये। जनम देती हो, गाये पने बच्चिया को जनम देती हो, उस जगह की विट्टी बड़ी प्रवल होती है। यहां तक शिमाहपुराण के कता कती है, सकंद पुराण कती है, धिनुमानस कती है, गीता पर इस गोरगपुर का गोंक वर्णन करता है। महाराण, गउमाता के खुर, गउमाता के चरण जहां पर नित्य प्रती पढ़ते हो, नित्य प्रती पढ़ते हो। चरण पर गउमाता के खुर में से गोलोचनी निकलती है, वो गोलोचनी सफेद कलर की होती है, उसको आप एसे पटक देंगे तो बिल्कुल ऐसा लगेगा जिससे लकडी है, पर वही गोलोचनी को आप दूद में डाल देंगे, तो चलना चालू कर देंगे। उसको कहते हैं गोलोचनी, गोलोचनी बढ़ना ने इसका, इसका नपुराण में इसका बढ़ना ने, जिस जगहा पर गाए बच्छडे को जनम दे, बच्चिया को जनम दे और जनम देतें समय पर गउमाता को जब कश्ट की अनभूती होती है, जो कश्ट, जैसे एक नारी क कश्ट होता है, वैसे ही गवमाता का कश्ट होता है, और वो कश्ट के समय पर खुर में से गवलोचनी गवमाता के कश्ट को हरने के लिए प्रगत होती है, उस गवलोचनी का जिब्या से गवमाता चाटन करती है, चाटती है, और चाटने के बाद जो बच्छडा जनम देती वो बच्छड़े को अपने जिव्या से एक बार चाट लेती है, दुनिया में केवल एक गव माता का बच्छड़ा ही ऐसा है कि वो गव लोचनी की जिव्या से चाटने के बाद बच्छड़ा तुरंट उठके खड़ा हो जाता है। पर दुनिया में केवल एक गव माता यसी है कि गव माता अपने बच्छड़े को जनम देती है, जनम देने के कुछ देर बाद जब गव लोचनी की जिव्या से चाट लेती है, बच्छा उट पर खड़ा हो जाता है। उनी तर गव लोचनी पड़ी है और वो गव लोचनी हमारे जीवन का सुक्कन उभाव करा देती है। इसलिए साथ तो कहता है कि नई दुकान बन रही हो, नया मकान बन रहा हो। माराज नहीं कोई प्रापर्टी आपने खरी दी है और उसमें कोई वेपार चालू करना चाते हो, तो पहले गाए जहां पर बच्छडा बच्छिया को जनम दिया हो, भले पेले दिया हो, पर जमीन तो वही है, रेश तो वही है, वहां की मिट्टी का लेपन करने से, वो सु आई कोई कमी अगर रे गई क्योंकि आज वास्तुवारा नहीं वोलेगा, तो तो पंता दिन और दूसरे वास्तुवाले को जिखाऊँ को जिस वाफ्तुवालों को जिखाbak इसने वास्तुवालों को बलाऊंगे, वो दिखाऊँ को शुए बसे शजिए पक्का, तुम की elders क किसी को अपना हाथ दिखाने चले जाओ, तुम किसी से नक ऊचने चले जाओ, तुम किसी वास्तुशास्तरी के पास चले जाओ, जब तक वो उसमें थोड़ा वोत एव नहीं निकालें, तो क्या मतलब क्यों निकालना तो पड़ेगा ना, थोड़ा बद भयत उत्पन करना पड़ेगा ना पर शिव महापुराण की कहती है कि शंकर के पास आने के बाद कोई भय की बात होना ही नहीं चाहिए कुछ नहीं कि आगर शंकर का नुमोधन कर रहे हो तो फिर सोचना नहीं है जो होगा शंकर करेगा वह होगा अगर किसी व्यक्ति को चर्म रोग हो गया, कुष्ट रोग हो गया, चमरी सफेद पढ़ गई, रोग समापत नहीं हो रहा, बढ़ते जा रहा है, अउशदिया आपने बहुत कर ली, तो तीन जगा की मिट्टी आपको फल प्रदान करें, पहला सूरी कुंद की मिट्टी, इसक उस सूरी कुंद की मिट्टी को लाकर, जिस व्यक्ति को पुष्ट रोग हो गया हो, शरीर की चमरी सफेद पढ़ गई हो, इसकंद पुराण करती है, सूरी कुंद की मर्दा लगा लेने से, पास से साथ दिन में रोग समापत होने लगता है मारण, पर सूरी को सर्वदिक प सर्वदिक प्रियता सूरी को क्या, क्योंकि सूरी तपता है, तो उस तपन को मिटाने के लिए सूरी देउता कि शरीर पर गाये का घरत मला जाता, जैसे शनी को तेल लगाया जाता है, सूरी को घरत मला जाता, इसलिए सूरी कुंद ता एक नियम है, कि सूरी कुंद पर सगर मिट्टी लेकर आते हैं शरीर पर लगाने के बाद जब शरीर का चर्म रोक समाग तो हो जाए सफेज चमडी अपने वापिस रंग में आ जाए तब आप जितनी कामना करकर आते हैं उतना गी उस सूरी कुंड के पास में डालना परता है एक किलो, दो, किलो, आदा किलो, डाई सु गिराम, पत्चीस गिराम, पचास गिराम जो आपने कामना करी हैं उतना चड़ा रहा पर वो घी गाय का होना चाहिए और उस घी का प्रयोग कोई नहीं कर सकता इसलिए आज भी इसकंद पूराण में तो केवल सूरी कुंड का रणण है खरत का रणण है, पर इस खान आजबी जासी और गतिया के बीच में जो सूरी कुंड विराजमान है आज भी वहाँ पर कुंड के पास में एक गी का कुआ है जिसमें गी डाला जाता है पर उस घी का प्रयोग कोई दुनिया करती नहीं कर सकता जो करता है वो सरीर में फपोले पड़ जाती है और बाद में सड़ कर मर जाता है गृत है पर गंद नहीं गृत है तीन जगा की म्रदा जीव को सुकन भव कराती पहला सूरी कुंद महाराज़ अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइक बटन दबा दीजे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और अपनी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजे